नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं Focus Study With Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो एक बहुत बड़ा डाउट 11th JPSC prelims की कट ऑफ या फिर कह ले तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ या फिर पेपर वन और पेपर टू को कंबाइन करके कितने सवाल सही होने चाहिए कि हमें मेंस की तैयारी में लग जानी चाहिए। तो बात करेंगे पूरी, चाहे आप जनरल कैंडिडेट हो, चाहे एस टी एस सी हो, चाहे आप ओ बी सी में, जहाँ भी है। और पूरा का पूरा पेपर मैंने बहुत ही अच्छे से, और आपने देखा भी, मैं हर सेक्शन का वीडियो लाता, लेकिन आप आवाज़ से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तबीयत ठीक ना होने के कारण, हालांकि मैंने करवाया आपका miscellaneous question, current affair question, जहां पे 30 सवाल आने वाले हैं जेपीएससी में, लेकिन आए थे 38 सवाल। ये विथ प्रूफ मैंने दिखलाया है यूट्यूब पे। और इसमें मैंने ये भी बतलाया कि 38 में कितने सवाल थे जो आपको बना करके आने ही चाहिए थे और कितने सवाल ऐसे थे जो मेहनती छात्र हैं वो बनाएंगे। बहुत ही मैंने डिटेल एनालिसिस की है पेपर को, चाहे वो पेपर वन हो चाहे पेपर टू हो। पूरी कोशिश करूंगा कि जो भी चीज़ें बतलाऊं आपको एक्सपेक्टेड ये जो भी कट ऑफ मैं दूं यहाँ पे, वो फाइनल कट ऑफ के साथ बहुत ही मैच करता हूँ। लेकिन एक बात यह भी है कि जो भी चीज़ें हैं, अगर पेपर फेयर तरीके से हुआ है तब तो कट ऑफ आपका बिल्कुल कम ही रहेगा। लेकिन अगर कुछ भी चीज़ें ऐसे हुई है, जैसे कि आपने देखा है वीडियो वायरल हुए हैं, बहुत तरह की चीज़ें हुई थी, तो फेयर नहीं है तो भाई कट ऑफ पे इम्पैक्ट पड़ेगा, कट ऑफ इंक्रीज होगा ही होगा, क्योंकि सीट इतना भी ज़्यादा नहीं है। और मतलब कि जो भी आपको रिजल्ट दिया जाएगा 5000 के आसपास स्टूडेंट्स को बुलाए जाएंगे, ठीक है ना, लमसम इसी के आसपास है। तो ठीक है, इस पर हम लोग पूरा पेपर वन और पेपर टू पे चलते हैं, कितने क्वेश्चन सेफ स्कोर हो सकते हैं आपके। देखिए, पेपर वन से सबसे पहले हम लोग बात करेंगे पेपर टू में, क्योंकि कुछ चीज़ें आपको देखने को मिला भी होगा। पेपर टू में मैं सिंपल डायरेक्टली कर रहा हूँ, कोई भी पब्लिकेशन मार्केट में ऐसा नहीं जो बहुत तरह के हाइप क्रिएट किए गए थे, कोई भी पब्लिकेशन, मैं एक्सेप्ट मनीष रंजन सर की बुक को छोड़ के बोल रहा हूँ, वहाँ तक कि उनके भी बुक में आपको ऐसे 20 सवाल जेपीएससी ने पूछे हैं जो आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है। मतलब 20 सवाल को अगर हम हटाते हैं तो 100 में से बचता है आपके पास 80 सवाल या फिर 75 क्वेश्चन जो आपके कहीं ना कहीं बुक में मिलेंगे। और ऐसा नहीं है कि आप अगर बुक पब्लिश कर रहे हैं तो आप ये बातें ना बोले कि सारे क्वेश्चन बुक से ही, भाई अगर सारे क्वेश्चन तो बुक से आएंगे ही आएंगे। पूरा बुक पढ़ना कोई एक स्टूडेंट के लिए भी आसान टास्क नहीं होता और कोई एक बुक भी स्टूडेंट्स पढ़ते नहीं है। हाँ, अगर आप बोल रहे हैं कि मैंने ये मास्टर कंटेंट दिया है, पूरी निचोड़ निकाल के दिया और उससे आपके सवाल आए, तो बात बड़ी होती है, ठीक है ना। लेकिन अब यहाँ पे भी 80 से 75 क्वेश्चन में कितने सवाल थे जो आपको करने चाहिए थे, मैं कह रहा हूँ करना चाहिए था आपको, क्योंकि अगर आप केवल झारखंड की तैयारी कर रहे हैं तो आपका झारखंड जीके बहुत ही अच्छा होना चाहिए था। तो यहाँ पे मैं आपको बतला, बतला रहा हूँ 65 से 68 सवाल स्टूडेंट्स को सही करना चाहिए था। देखिए, ये करना चाहिए था। एग्जामिनेशन हॉल में प्रेशर अलग होता है, वहाँ का माहौल अलग होता है, इजी क्वेश्चन गलत होते हैं, हार्ड क्वेश्चन भी सही हो जाते हैं। लेकिन हाँ, जिनकी तैयारियाँ और ख़ास करके जिनकी पूरी कंप्लीट रिवीजन बहुत अच्छे से हुए होंगे, पैंसठ से अड़सठ, यहाँ तक कि सत्तर क्वेश्चन तक भी वो सही किए होंगे पेपर टू में। देखिए, ये मैं मैक्सिमम स्टूडेंट्स की बातें नहीं कर रहा हूँ जिनकी तैयारियाँ बहुत अच्छी थी, लेकिन फिर भी यहाँ पर एक अच्छा स्कोर आप मान सकते हैं पेपर टू में, और सिक्सटी प्लस कम से कम आपको करना चाहिए था। एटलीस्ट आप झारखंड से संबंधित स्टूडेंट्स हैं जो झारखंड को ही पूरा फोकस करते हैं, सिक्सटी प्लस आपके मार्क्स, मार्क्स नहीं क्वेश्चन सही होने चाहिए थे, ठीक है। अभी आएंगे दोनों को कंबाइन करके, क्योंकि आपकी जो कट ऑफ बनती है ना, वो आपका मैक्सिमम मार्क्स नहीं होता, वो मिनिमम मार्क्स होता है। मतलब सबसे कम मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट का ही कट ऑफ बनता है, यानी कि वो डिसाइड होता है। अब हमारे मार्क्स अगर 145 आ रहे हैं, सवाल सही हो रहे हैं। देखिए मेरे, मेरे कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके 145 भी सही हो रहे हैं, किन्हीं के 130 प्लस भी सही हो रहे हैं, किसी के 100 क्वेश्चन भी सही हो रहे हैं, ठीक है। तो अब इसके बेसिस पे तो कट ऑफ बनेगा नहीं, पहली बात तो ये क्लियर रखिएगा। अब आइए पेपर वन में, बहुत स्टूडेंट ऐसे होंगे जो आप सोच भी रहे होंगे कि हमने पेपर टू में सड़सठ क्वेश्चन सही किए हैं, मैंने कहा है सिक्सटी प्लस, तो ये बिल्कुल आप किए होंगे। मैंने कहा कि फिर से कट ऑफ आपके मैक्सिमम जो स्टूडेंट की नहीं भाई, जो मिनिमम मार्क्स जो होता है ना क्वालिफाई करने के लिए, वो कट ऑफ मार्क्स बनेगा। अब वो मिनिमम क्वालिफाइंग थर्टी फोर्टी परसेंट की मैं बातें नहीं कर रहा हूँ। पेपर वन की अब हम बात करते हैं। पेपर वन देखिए, ऐसा भी नहीं था कि बहुत टफ था। चीज़ों को समझिए, आप अगर सिविल सर्विस का पेपर दे रहे हैं तो, क्योंकि यहाँ मैक्सिमम स्टूडेंट्स चीज़ों को रटते हैं, ठीक है। अभी जेपीएससी में मैक्सिमम स्टूडेंट देखा है, क्योंकि जब आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, यूपी पीसीएस, बिहार पीसीएस की तैयारी करते हैं, तो समझ स्तर के क्वेश्चन बनते हैं। और फाइनली आपका जेपीएससी अब उसी मोड में आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ तक कि यहाँ पे जो आपको दिए जाते हैं वन लाइनर फॉर्म में टीचर जो निकाल देते पढ़ा करके, तो भाई वैसे सवाल इस बार जेपीएससी ने नहीं पूछे। आपको मैंने जीता जागता उदाहरण दिखलाया था मिसलेनियस और करंट अफेयर के, कि कैसे चीज़ों को पढ़ा जाता है और कैसे सवाल आपके निकलते हैं। आपने देखा ज्योग्राफी में क्या देखा आपने कि चार पांच क्वेश्चन तो डायरेक्ट मैप से पूछा गया है भारत का, यानी वो क्वेश्चन टफ नहीं था मेरे भाई। आपको अक्षांशीय देशांतरीय रेखा का कंसेप्ट क्लियर है कि नहीं, वहां पर ये चेक किया गया था, पूरा का पूरा डिटेल। मैं उसके ऊपर भी वीडियो लाऊंगा, दिखलाऊंगा कि सवाल कैसे पूछे गए थे। लेकिन फिर भी यहाँ पे क्वेश्चन पेपर अच्छा था, मैं बोलूँगा मॉडरेट, ठीक है ना, मॉडरेट से हाई लेवल पे आपका पेपर वन का क्वेश्चन था। यहाँ पर भी आपका कम से कम अटे, देखिए मैक्सिमम स्टूडेंट 45, 50 प्लस, 55 के आसपास ही रुक रहा है, तो यहाँ भी आपका कम से कम 50 टू 55 क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए था पेपर वन में। ये मिनिमम है, लेकिन पेपर वन में आप 60 के पास यहाँ पर भी आप क्रॉस कर सकते थे।
ये है भाई जो करना चाहिए था, लेकिन इसके पीछे भी रीज़न ये है कि समय काफ़ी कम मिला तैयारी करने के लिए, बहुत ही कम मिला, पंद्रह दिन सोलह दिन समय मिले। अब हम लोग करते क्या है कि जैसे एग्जामिनेशन टाइम आती है तो चीज़ों को हम लोग पढ़ते हैं। खैर इन सब चीज़ों को हटाते हैं। अब बात करते हैं पेपर वन और पेपर टू को कंबाइन करके कितना आपका सेफ स्कोर हो सकता है। अगर आपके क्वेश्चन 120, ठीक है ना, प्लस भी आपका कट ऑफ जा सकता है, 120 क्वेश्चन कम से कम। अब 116, 117 भी अगर आपका आ रहा है जनरल वाले स्टूडेंट्स, तो भी आप मेंस की तैयारी ज़रूर करिएगा। ये मैं एग्जैक्ट तो नहीं बतला सकता कि इतना ही आपका कट ऑफ होगा, लेकिन जो क्वेश्चन पेपर था आपका, जो नंबर ऑफ क्वेश्चन एक स्टूडेंट्स बैठे हैं, जैसे कि धनबाद में बहुत ऐसे स्टूडेंट थे जो सेकंड सीटिंग में एग्जामिनेशन देने ही नहीं बैठे, तो हो सकता है इसका भी इम्पैक्ट पड़े। और अगर फेयर तरीके से हुए तो कट ऑफ और भी कम जा सकता है, लेकिन फिर भी ऑन एन एवरेज 120 सवाल आपको एक अच्छा है कि सवाल सही होने चाहिए थे। 120 गुना दो यानी 240 मार्क्स, ठीक है। अगर आपके 115 भी आ रहे हैं, 116 भी आ रहे हैं, तो भी आपको तैयारी करना चाहिए मेंस के लिए। और बी सी वन वाले जो स्टूडेंट्स हैं, आप यहाँ से पाँच सवाल कम आ जाइए, यानी कि 115 या 110 के आसपास। और एस सी एस टी जो कैंडिडेट है 105 सवाल आप लेके चले, इससे नीचे भी आपके सही हो रहे हैं तो भी आपको मेंस की तैयारी में एक उम्मीद आपको रखनी चाहिए। देखिए ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा कट ऑफ नीचे चल जाएगा या बहुत ज़्यादा ऊपर ही चल जाएगा। मैं फिर से कह दूँ, कुछ भी चीज़ें कोई भी कह दे, पेपर बहुत, देखिए सिविल सर्विस का जो पेपर होता है ना, अच्छा स्टैंडर्ड होता है मेरे भाई, और उस स्टैंडर्ड पे अब अपने आप को जेपीएससी फोकस कर रही है। रटे रटाए या फिर वन लाइनर डिजिटल बोर्ड में खोल के पढ़ा देने से आपका जेपीएससी क्लियर कभी नहीं होगा। फाइनली हो भी जाएगा ना तो मेंस में कहाँ से लिखिएगा? मेंस के लिए आपके पास कंटेंट चाहिए, कंसेप्ट चाहिए, फैक्चुअल चीज़ें चाहिए, कैसे सिस्टमेटिक चित्रा चित्रा यानी कि सांकेतिक रूप से आप चीज़ों को लिख पाते हैं, इस पर आपका कमांड होना चाहिए। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। तो जनरल वाले 120 सवाल आप टारगेट रखिए, इसके नीचे भी है 116, 117, तो भी आप मेंस में लग जाइए। ओबीसी 115 क्वेश्चन है, बीसी टू मतलब कि जिनका रिजर्वेशन है। उसके बाद आपका एस टी एस सी में जो है आप 105 सवाल, इससे नीचे भी आप आ जाइएगा कि 99 किन्हीं का आ रहा होगा, 98 आ रहा होगा, किसी का 104, 103 भी है, तो भी आपका उम्मीद है कि आप मेंस के लिए बैठ सकते हैं, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग 120 जनरल के लिए, 115 के आसपास ओबीसी होगा और 105 के आसपास एससी एसटी है, ठीक है। अब यहाँ से आप प्लस कम से कम 2-3 क्वेश्चन रख सकते हैं और माइनस 2-3 क्वेश्चन यहाँ भी रख सकते हैं, यहाँ भी सेम वही फंडा होगा।
तो बाकी आपकी क्या राय है, आप अपना कमेंट सेक्शन में आप अपना राय रख सकते हैं। बाकी जो चीज़ें मुझे लगा मैंने आपको बतलाया। पेपर वन भी अच्छा खासा, देखिए कंपैरेटिवली पेपर टू आपका इजी होता है क्योंकि झारखंड स्पेसिफिक क्वेश्चन होते हैं, स्टूडेंट झारखंड के बहुत अच्छे तैयारी करते हैं झारखंड जीके को लेके। तो वहाँ पर भी कई ऐसे सवाल, बीस क्वेश्चन तो ऐसे हैं जो कहीं किताब में ही नहीं मिलेंगे आपको। तो अस्सी क्वेश्चन पे अब गेम आ गया था और दस क्वेश्चन आपका पेपर वन का भी अच्छा, कम से कम चार पाँच क्वेश्चन आपके अच्छे पूछे गए थे, तो वो चार पाँच क्वेश्चन भी नहीं निकले। तो मतलब चौबीस पच्चीस सवाल झारखंड जीके में आपका नहीं बनना, इसका एक मेजर इम्पैक्ट पड़ेगा आपके कटऑफ में। हो सकता है एक सौ पंद्रह में ही सिलेक्शन हो जाए जनरल के, ये भी हो सकते हैं भाई। अच्छा, ये मैंने जो बतलाया number of question, number of marks नहीं थे, क्लियर। तो होप सो आप अपना राय रखिएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।